वेलकम टू माई चैनल, आज मैं आपको बताऊंगी कि मैं दहीं कैसे जमाती हूँ दहीं जमाने के लिए मैंने दूद को बॉल होने के लिए रख दिया है दहीं जमाते हो में एक बात का ध्यान रखना है कि जब हम दहीं जमाएंगी तो दूद बहुत जादा गरम नहीं होना चाहिए ये वाम होना चाहिए अदरवाइस दहीं जमेगा नहीं तो मैं दहीं कैसेरोल में जमाती हूँ जिसमें हम रोटी रखते हैं तो उसमें बहुत अच्छा दहीं जम जाता है हमारी हाँ पर अभी विंटर सीजन है तो बारा घंटे में दही जम के रेडी हो जाता है तो ये मेरा कैसरोल है मैं इसी में दही जमाऊंगी अब मैं दूद को इस हॉट केस में ट्रांसफर कर रही हूँ और इसमें टू टेबल स्पून में दही आड़ करके अच्छे से मिक्स कर दोंगी दही टेंपरेचर पे भी बहुत डिपेंड करता है अगर तो गर्मिया है तो दही जल्दी जम जाता है अगर विंटर सीजन है तो थोड़ा टाइम लगता है तो हमारी यहाँ पे विंटर सीजन है तो 12 आवर्स में यह दही जम जाएगा और दही जम आते हुए एक बात का ध्यान रखना है कि जिस बरतन में आप दही जम आ रहे हो उसे हिलाव मत उसे एक ही जगां पे रखे रहने दीजिए अब मैंने होट केस का धकन बंद करके रख दिया है और देखिए 15 घंटे के बाद कितना अच्छा दही जम के रेडी हुआ है आप भी दही इसी तरीके से बनाईए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तैंक यू